या देबी सर्व भूतेशू मात्रीपूर भैर वीरू पेड संस्थिता नमस्तश्याई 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 नमू नमहा जै माता दी ओमनमह शिवय प्रियभक्तगडों आज गुप्त नवरातरी का छठा दिन भक्ति और मुक्ती की अधिश्ठातरी मा कात्याईनी तृपूर भैर वी को समर्पित है इस दिन इनकी कथा का सुर्वण करने और पूजा पाठ करने से माता तृपूर भैरवी भक्तों क सफलता एवं संपदा प्रदान करती हैं। मा की साधना से अहंकार का नास होता है। मानता है कि मा अपने भक्तों पर प्रसन हो जाती हैं। तो उन्हें साक्षाद दर्शन भी देती हैं। और समस्त मनो कामनाओं की पुर्ती करती हैं। मा मोक्ष प्रदान करती हैं। दुख सं जड़ से खत्म हो जाता है तो आज मैं सुना रही हूं गुप्त नवरातरी के छठे दिन सुनी जाने वाली मातरी पूर भैरवी और मा कात्याईनी की पावन पौराडिक दुरलब कता जिसे आप सभी भक्तगड बड़े ही प्रसन चितमन से सुनिये और वीडियो को लाइक करक कमेंट में जै माता रानी अवस्य लिखें चैनल को सब्सक्राइब करके बिल बटन को भी दबाएं ओम दुम दुरगाये नमा जै माता दी प्रिय भक्तगडु मातरिपूर सुन्दरी के कथा के अनुसार जब माता पार्वती ने भगवान सीव से मृत्तु के दर्द से मनुष की मुक्ती के लिए उपाय पूछा तब भगवान सीव ने दस महा विद्याव में से मातरिपूर भैरवी को प्रकट किया जब समस्त प्रिथवी पर मनुस्यों का अस्तित्व हो गया था तब उस समय देवताओं को यह चिंता हो गई थी कि यदि प्रिथवी पर इसी प्रकार मनुस्यों का जन्म होता रहा तो उनकी अंत की कोई विवस्था नहीं होगी श्रिष्टी का संतुलन बिगड जाएगा समस्याओं का समधान और हे देवताओं मैं अपने भैरवी रूप में यही करने आई हूँ देवताओं ने कहा हे माता आयू समाप्त होने के बाद मनुस्यों तथा जीवों की मृत्ती होगी ये तो ठीक है किन्तु किस-किस जीव की क्या आयू होगी उनका अंत कैसी होगा वो आत्माय कहा जाएंगी माने कहा मेरे फुनेस्वरी स्वरूप में 14 लोकों की रचना की थी जिनमें देवताओं का निवास स्वर्ग लोक भी है अतह मैं अपने भैरवी रूप में उस विसेस लोक की रचना करूंगी जहां जीवन के उपरांत नश्वर सरीर के नश्ट हो जाने पर आत्माओं का वास होगा ऐसा कहकर माता ने अपने जटा से एक सिखा तोड़ कर उसे नीचे पटक दिया और उस जटा से यम लोक का निर्माड हुआ जहां पर पाप आत्माओं और पुन्य आत्माओं के लिए श्ठान अलग-अलग था आगे मा ने कहा कि प्रतेग मनुस्य को उनके कर्मों के अनुसार मृत्यू के पश्चात उनके द्वारा रचे लोक में आना होगा जो सत्कर्म करेंगे उन्हें स्वर्ग प्राप्त होगा और जो दुस्कर्म करेंगे उन आत्माओं को यहां से होकर नर्क में जाना होगा किन्तु जिन जीवों के लिए भक्ती ही सर्वो परी रहेगी माता की चाहे किसी अन्य देवता की तो उन मनुस्य रूपी आत्माओं को मुक्ष की प्राप्ती होगी बिश्णू लोक ब्रह्म लोक अथवा कैलास अर्थात दिव्य लोक में इस्थित होंगे प्रिय भक्तों इस प्रकार माता ने मृत्तिव लोक का निर्माड किया और इस लोक का कारेभार यम देव को सौप दिया यह कथा उस समय की है जब सौर्य देव का तेज निरंतर बढ़ता जा रहा था और सौर्य देव की पत्नी से उनकी दो संताने थी यम देव और यमुना उस समय जब सौर्य देव का ताप निरंतर बढ़ रहा था तो उस ताप को देवी संग्या सहन नहीं कर पा रही थी इस करण सुर्देव भी उनसे रुष्ट रहने लगे। माता संग्या जब देखती हैं कि उनके पती उनके सानिध्य के बिना अधूरे हैं और रुष्ट रहते हैं। इसके निवारण के लिए उन्होंने देवी मा त्रिपूर भैरवीशे प्रात्ना की और उन्हें यह उपाय सुझा कि क्यों ना वे अपनी प्रती छाया को यहीं पर छोड़ कर पपस्या के लिए प्रिथ्वी लोग पर चली जाएं। और किसी को भी इस रहस्ये का पता नहीं चलना चाहिए कि सूर्य लोग में देवी संग्या नहीं हैं। यह कहकर देवी संग्या वहां से प्रिथवी लोग के लिए चली गई जहां वे तपस्या करने लगी अब यहां पर यम देव भी तपस्या के लिए चले गए थे अब देवी छाया खुसी पुर्वक बड़े ही प्रसनता से सूर्य देव का सेवा भाव करने लगी सूर्य देव को भी नहीं पता था कि यह मेरी पत्नी नहीं बलकि उनकी च्छाया है सूर्य देव भी उनके साथ पती के तरह वेवार करते और खुसी-खुसी समय व्यतीत हो रहा था इस बीच सनी देव का भी जन्म हुआ किन्तो जब यम देव तपस्या से वापस आ चुके थे तो उन्हें यह आभास हुआ कि यह उनकी मा नहीं है क्योंकि च्छाया तो जानती ही नहीं थी कि संग्या देवी का एक पुत्र यम देव भी है इस करण वे उन्हें पहचान नहीं पाई यम देव को यह बड़ा अट-पटा लगा कि भला कोई माता अपने पुत्र को कैसे न पेरी माता नहीं है। इस बात को यम देव ने सुर्य देव से कहा। सुर्य देव को बहुत ही क्रोध आया। तब सुर्य देव का क्रोध देख कर। छाया ने उनसे विनती करते हुए कहा। आप अपने पुत्र को दंड ना दें। उससे क्रोधित ना हो। दरसल वे संग्या नहीं बलकि उनके प्रती रूप छाया है। और संग्या देवी फिर्थवी लोग पर तवस्या के लिए चली गई है। प्रिय भाक्त गडों इतना सुन्ने के बाद सुर्य देव को बहुत ही क्रोध आया। अब वे अपने स्वसुर बिश्व कर्मा जी के पास जा पहुचे और उनसे सारी बाते कहने लगें और क्रोध में उनके सरीर से अदभुत तरंगे निकलने लगी। और वे तरंगे एक जल पातर में जाकर इकठा होने लगी। यह सब देख कर इस समस्या का एक उपाय सुझा। उन्होंने सुर्य देव के ताप को कम किया। और जल में देवताओं के लिए अस्त्र सस्त्र तयार किया और वे अस्त्र सस्त्र देवताओं को उन्होंने भेट भे किया। किन्तो जो उस पातर में बाके की उर्जा थी। उससे उन्होंने अंजाने में ही एक पाश का निर्माड कर दिया। अब सवाल ये उठा कि यह पास किसको दि अब उसी समय यमदेव अपने पिता को ढूनते हुए अपने नाना के घर विश्व कर्मा जी के पास जा पहुचें। ये सब देखकर देवराज इंद्र को बहुत ही क्रूद आया कि वे इतने बड़े देवताओं की राजा हैं। इसने अपना स्वामी खुद चुना है। और उन्होंने आगे कहा यम निश्चल और पवित रहें। उनके हुदय में कोई भी भेद भाव और कोई भी एहंकार नहीं है। इसलिए यह पाश उन्हें प्राप्त होता है। आगे देवी ने कहा यम मैं तुम्हें मृत्यू का देवता और मृत्यू के उपरांत आत्माएं जिस लोग में निवाश करेंगी। उसका अधिपती बनाती हूँ। आज से वो लोग यम लोग के नाम से जाना जाएगा। ऐसा कहकर मा भवानी ने सृष्टी को संतुलित किया। और जितने भी मनुस्य मृत्यू के पश्चात आत्मा रूपी में परवर्तित होते थे वे यम लोग ले जाये जाते थे। और वहीं पर चित्रगुप्त द्वारा लेखा जोखा करने के बाद यम राज माता की आग्या से मनुस्यू को उचित दंद देते थे और उनके कर्म किसी भी स्वरूप की साधना साधो को सार्थक कर देती है। मा त्रिपूर भैरवी कंठ में मुंड माला धरड किये हुए हैं। माने लाल वस्तर धरड किये हैं। मा के हाथ में विद्या तत्व है। मा त्रिपूर भैरवी की पूजा में लाल रंग का प्रयोग करने से माता अतिस्तिक्र प्रशन हो जाती हैं मा त्रिपूर भैरवी की बीज मंत्रों का जब करने से संकटों से मुक्ति मिलती है इन मंत्रों का जाब करने वाला स्वभाग और आर्योग का अधिकारी बन जाता है मा सक्ति स्वरूपा है ये कमल की आसन पर विराजमान है यह स्वरूप देवी का सौम सोभाव युक्त है भगवाती त्रिपूर भैरवी नहीं 18 भुजा युक्त देवी दुरगा में उत्तम मधु का पान कर महिशासुर का वध किया था इसलिए इनको महिशासुर मर्दनी भी कहा जाता है देवी द्रिपूर भैरवी का शंबध काल भैरो से है काल भैरो को भगवान संकर का ही अवतार माना जाता है काल भैरो दंडा धिकारी है और देवी भगवती दंडा धिकारी है दुस कर्मों का दंड यमराज या धर्मराज देते हैं प्रिय भक्तों त्रिपूर भैरवी काल भैरव तथा यमराज से भला कौन नहीं डरता समसान भूमी, अस्त्रसस्त्र, मृत्सव, रक्तमांस, कंकाल, खपर, मदीरापान, धुम्रपान आदी, विध्वान्सकारी चीजे देवी को प्रिय हैं भूत प्रेत पिचास टाकिनी, भैरव कुत्ते आदी इनके सेना है जीवन काल में तो प्राणी को दंड मिलता ही है, लेकिन मृत्यू के उपरांत भी देवी भगवती दंड देती है यह मिध्या जगत देवी में ही विलिन हो जाता है, देवी भैरवी दिढ़ निश्चय की प्रतीक है इन्होंने ही पारवती के सुरूप में भगवान सिव को पती के रूप में पाने का दिढ़ निश्चय किया था और तप करके अनंत भगवान संकर को पा लिया था देवी के भैरव बटुक हैं तथा भगवान नर्शिं सकती हैं देवी की सक्ती काल रात्री तथा भैरव काल भैरों हैं। देवी त्रिपूर भैरवी अपने कई नामों से विख्यात हैं। जैसे त्रिपूर भैरवी, कैलाश भैरवी, चैतन भैरवी, नित भैरवी, भद्र भैरवी, समसान भैरवी, सकल सिधी भैरवी, संपद प्रदा भै प्रिय भाक्तगडों राजयस्वरी नाम से प्रसीध भुनेश्वरी देवी जिन तीनों भुवनों के पदार्थ की रक्षा करती हैं। पुरा हुआ, ब्रम्हांड पुराड में इन्हें गुप्त योगिनियों की अधिश्ठात्री देवी के रूप में चित्रित किया गया है। शुर्वध के प्रशंग में हुआ है, तो एक बार प्रेम शिबोलिये, जै मा भवान, ओम नमस्षिवार, जै हो माता त्रिपूर भैरवी, अपने भक्तों को सुक सम्रिधी प्रदान करके, मोक्ष की प्राप्ती कराना, जै माता दी, प्रियभक्तगडों, अब आप स्रमण करेंगे, माता कात्यायनी की बहुत ही सुन्दर और कल्यान कारी कथा, नवरात्री का छठा है ये, मा कात्यायनी रूप, कल युग में सक्ती बनी, दुर का मोक्ष स्वरूप, देवो की रक्षा करे, लिया तभी अवतार, ब्रज मंदल में हो रही, आपकी जै जैकार, या देवी सर्वभूतेशु, कात्यायनी रूपेड संस्तिता, नमस्तस्तै, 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 नमो नमहां, जै माता दी, ओम नमह शिवाय, प्रियभक्तगडों, आज का दिन, सील वान, धन बैभो देने वाली, ब्रज मंदल की अधिश्ठात्री, माता का त्यायनी को समर्पीत है, आज के दिन, भक्ती भाव से, माता का त्यायनी के ब्रत कथा का सरवन करने से, सरवन करता को, धन बैभो पद प्रदिश्ठा की प्राप्ती होती है, विवाह से ज साथ ही अर्थ धर्म काम मुक्छ की प्राप्ती होती है, बेक्टी पापों से मुक्त होकर माता की कृपा का पात्र बनता है. तो आज मैं सुना रही हूँ, सारदा नवरातरी में सुनी जाने वाली माता कत्याईने की बड़ी ही दुरलव तथा पवराडिक कथा, तो आप सभी भक्तगड इन कथाओं को बड़ी स्रधा तथा प्रसन चितमन से सुनियेगा। जब प्रित्वी पर असुरों का उत्पात बहुत बढ़ गया था, तब रिसी मुनियों, समस्त प्राणियों को दुष्ट असुरों के अत्याचार से मुक्ती दिलाने के लिए मा आदी सक्ती कात्याईनी रूप में प्रकट हुई थी। कत नामक एक प्रसिध रिसी थें, उनके पुत्र का नाम कात्य रिसी था। इनहीं कात्य रिसी के गोत्र में अती प्रसिध महर्सी कात्याईन का जन्म हुआ। महरसी कात्यायन मा जगतंबा के परम भक्त थें। महरसी कात्यायन की प्रबल इच्छा थी कि मा भगवती उनके घर पुत्री के रूप में जन्म लें। मा जगतंबा की उपासना करते हुए उन्होंने बहुत वर्सों तक बड़ी कठोर तपस्या की। मा भगवती ने उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर महरसी कात्यायन के घर में जन्म लेना स्विकार किया अस्विन कृष्ण चतुर्थी को ये महरसी कात्यायन की पुत्री के रूप में मा जगतंबा का जन्म हुआ। जन्म के उपरांत कात्यायन रिशी ने माता आदिस सक्ती की विधिवत पूजा का आयोजन किया। सुख सप्तमी अश्टमी तथा नौमी तक तीन दिन उन्होंने कात्यायन रिशी के पूजा ग्रहण करके दसमी को महिसासुर का वधुकर दिया था। महिसा सुर्का वध करने के पस्चात, समस्त देव, मानव लोकों में मा दुरगा की जय जय कार करने लगें। कात्यायन रिसी की पुत्री होने के कारड ये माताजी, कात्यायनी के नाम से विख्यात हुई। इनसे जुड़ी एक दूसरी कथा और भी है। इस कथा के अनुसार महरसी कात्यायन ने सर्व प्रथम मा कात्यायनी की पूजा की। इसी कारड यह कात्यायनी कहलाएं। मा कत्यायनी अपने भक्त को निश्चित फल प्रदान करती हैं। भगवान कृष्ण को पती के रूप में पाने के लिए ब्रज की गोपियों ने इनही की पूजा कालंदी यमुना के तडपर किया था। यह ब्रज मंडल की अधिश्ठात्री देवी के रूप में प्रतिष्ठी थे। भगवान स्री कृष्ण ने भी माता कत्याइनी की पूजा की थी। इनका वाहन सिंग है। इनकी भगती को परीपोण, आत्मदान करने वाले ऐसे भगत को सहज भाव से मा कात्याइनी की दर्सन प्राप्त होते हैं। मा कत्याइनी की भक्ती और उपासना द्वारा मनुस्य को बड़ी ही सरलता से अर्थ धर्म काम मोक्ष की प्राप्ती होती है उसके रोग सोक संताप भै आदी सर्वता नश्ट हो जाते हैं प्रिय भक्त गड़ों अब आये सुनते हैं कन्या कुमारी माता की कथा सिव पुराण में लिखिद एक बहुती प्रसिध कथा के अनुसार वारा सुर नाम के एक असुर ने देवताओं को अपने कू कर्मों से पिड़ित कर रखा था सभी देवता इस असुर से मुक्ति पाना चाहते थें लेकिन कोई भी इसे मार नहीं पा रहा था क्योंकि इस असुर को भगवान सिव की और से परदान प्राप्त था कि उसकी मृत्यू केवल कुवारी कन्या के हाथों से होगी यह वरदान उसे भगवान सिव की कड़ी तपस्या के बाद मिला था उसी राक्षस का वध करने के लिए आदे सक्ती की एक आंस से एक पुत्री को जन्माया गया इस पुत्री का जन्म एक राजा के घर हुआ, राजा के आठ पुत्र और एक पुत्री थी, इसी पुत्री का नाम रखा गया कन्या, इस कन्या को भगवान सिव से प्रेम हुआ, और उन्हें पाने के लिए कन्या ने कठोर तपस्या की, उनकी तपस्या से भगवान सिव प्रसन सब्सक्राइब बाद कन्या कुमारि से लगभग, बारह किमी दूर, शुचिंद्रम, गाउं में ठहरी, उधर कन्या कुमारी का बिवाह होते देख देवतागण परिसान हो गएं कि अब बाड़ा सुर का वध कैसे होगा, पहले तो उन्होंने देवी को समझाने का बहुत प्रयास किया लेकिन जब बात नहीं बनी तो छलका सहारा लिया बिवाह का समय ब्रह्म मूरत रखा गया लेकिन नारज जी ने आधी रात को ही मुर्गे का रूप लेकर बाग दे दिया सिव जी को लगा कि सुबह हो गई और वह ब्रह्म मूरत पर नहीं पहुच पाएंगे इसलिए भोले नाथ बारात लेकर वापस कैलास परवत पर लोट गए उधर दुलहन के रूप में तयार देवी ने जब देखा कि बारात नहीं आई तो वह दुख और क्रोध से भर उठी उन्होंने क्रोध में आकर बारात के लिए बना सारा भोजन समुद्र में फेक दिया कहा जाता है कि कन्या कुमारी के तटकी रेत में आज भी कई रंग बिरंगे पत्थर के कड मिलते हैं जो देखने में दाल चावल जैसे लगते हैं प्रियभक्तों बारात लोटने के बाद देवी कुमारी के दिबे सौंदर की चर्चा वाडासुर तक भी पहुझ गई उसने देवी के पास बिवाह का प्रस्ताव भेजा देवी के मना करने पर वह जवर्जस्ती पर उतारू हो गया तब बाडासुर और देवी में भयंकर युध हुआ जहां देवी ने चक्र से उसका वध कर दिया बाडासुर के वध के बाद परसुराम और नारज जी ने देवी से कल्यू की आखिरी तक उसी जगह पर रहकर आशुरी सक्तियों से लड़ने की प्राथना की जिसे उन्हों अने स्विकार भी कर लिया इसके बाद परसुराम ने समुद्र तट पर एक विसाल मंदर की स्थापना की जहां कन्या रूप देवी को स्थापित किया गया मंदर में देवी की काले पथर की प्रतिमा है इनके दाये हाथ में एक कमल है प्रिय भक्तिगरों उन्हें देखने पर ऐसा लगता है मानो सोला स्रिंगार में देवी आज भी सिवजी के आने का इंतिजार कर रही हो एक बार प्रेम से बोलिए जै माता कर्ण्या कुमारी जै हो माता कात्याइनी ओम नमः शिवाय अब आये सुनते हैं माता रानी की दूसरी कथा माधुर्गा को सिरावाली के न रूप में पाने के लिए मा पार्वती ने हजारों वर्षों तक तपस्या की थी इस तपस्या का तेज इतना अधिक था कि पार्वती माता का गोरा रंग सावला पड़ गया था लेकिन तपस्या सफल हुई और मा पार्वती को भगवान सिव पती के रूप में प्राप्त मा पार्वती और भगवान सिव एक साथ कैलास परवत पर बैठे थे तब ही हसी हसी में माता पार्वती को सिव जी ने काली कहकर पुकारा लेकिन वह पार्वती जी को बिल्कूल अच्छा नहीं लगा उन्होंने तुरंत कैलास छोड़ दिया वो बन में तपस्या करने चली जब वेबन में तपस्या कर रही थी तब एक सेर वहां आ गया और उन्हें खाना चाहता था लेकिन माता की तपस्या को सेर चुप चाप बैठ कर देख रहा था माता रानी ने वर्षो तक तपस्या किया उनकी तपस्या खत्म होने तक सेर वहीं बैठा रहा माता परवती की तपस्या को खत्म करने के लिए सिवजी उनके पास आये उन्होंने माता को गोरा होने का आसिरवाद दिया वर्दान पाने के बाद मा परवती श्नान करने के लिए गई जब वो श्नान करने गई तो उनके सरीर से एक और काले रंग की देवी निकली इनकी निकलते ही माता गोरी हो गई इन काली देवी का नाम कौसिकी पढ़ गया फिर माता परवती का रंग गोरा हो गया इससे माता परानी को एक और नाम मिला जिसे गौरी नाम से जाना जाता है अब देखिए जब माता पारवतिश नान करके बाहर आई तो अपने तप स्थान पर एक सेर को बैठा हुआ पाया बाद में उन्हें ग्यात हुआ कि उनका भक्छड करने आये सेर ने उन्हें अपना ग्रास नहीं बनाया और इतनी वर्षो तक उनके समीप बैठा रहा इस तरह वह भी उनके तप में समलित रहा प्रसन हो वर्षो तक तप में साथ देने वाले सेर को उन्होंने अपना वाहन बना लिया तब से ही माता दुर्गा का वाहन सेर है और उन्हें सेरा वाली कहा जाता है एक बार प्रेम से बोलिये जै मा दुर्गा जै माता सेरा वाली ओम नमा शिवाय अंबे तु है जगतंबे काली जै दुर्गे खपर वाली तेरे ही गुणे गाएं भारती ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती तेरे भत जनों पर भेड़ पड़ी है मैया भारी दानों दल पर तूट पड़ो मा करके सिंग सवारी साव साव सिंगों से तू बलसाली अश्च भूजाओं वाली दुष्टो कूपल में संघारती ओमे या हम सब उतारे तेरी आरती अंबे तु है जगतंबे काली जै दुरगे खपर वाली तेरे ही गुण गाएं भारती ओमेया हम सब उतारे तेरी आरती मा बेटे का है इस जग में बड़ा ही निर्मल नाता पूत का पूत सुने हैं परना माता सुने कु माता सब पे करुणा दर्शाने वाली अमरित वर्शाने वाली दुखियों के दुख़डे नी वारती ओमेया हम सब उतारे तेरी आरती अम्बे तु है जगतंबे काली जै दुर्गे खपरवाली तेरे ही गुण गाएं भारती ओमेया हम सब उतारे तेरी आरती नहीं मांगते धन और दवलत नहीं मांगते सोना मां हम तो मांगे मां तेरे मन में एक छोटा सा कोना सब की बिगडी बनाने वाली लाज बचाने वाली सतियों के संतन को तारती ओमेया हम सब उतारे तेरी आरती अंबे तु है जगतंबे काली जै दुर्गे खपरवाली तेरे ही गुण गाएं भारती ओमेया हम सब उतारे तेरी आरती चरन सरन में खड़े तुम्हारी ले पूजा की थाली वरद हस्त सर पर रखलो मां संकट हरने वाली मां भर दो भक्ती की रस प्याली अश्ट भूजाओं वाली भक्तन के कारज तु ही सारती ओमेया हम सब उतारे तेरी आरती अंबे तु है जगतंबे काली जै दुर्गे खपरवाली तेरे ही गुण गाएं भारती ओमेया हम सब उतारे तेरी आरती